हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं आप लोग को बताऊंगी फ्रेंड्स, अगर आप लोग मटर का निमोना खाने के शौकीन हैं तो एक बार जो है मटर का निमोना बनाकर आप साल भर जो है इसको कैसे खा सकते हैं, तो वही मैं वीडियो में आप लोग को बना बताऊंगी। तो प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए मटर को खूब अच्छे से मैंने धो के ले लिया है और इसको अब हम पीसेंगे फ्रेंड्स। तो इसको ज़्यादा ना बारीक पीसना है ना ज़्यादा मोटा पीसना है, और इसको सिलबट्टे पे या तो इस तरह से अगर आपके पास चॉपर हो तो आप जो है चॉपर में भी पीस सकते हैं। बस इतना ध्यान देना है कि इसमें पानी ज़रा सा भी नहीं डालना है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस तरीके से देखिए ज़्यादा ना मोटा है ना ज़्यादा पतला है, तो इस तरीके से इसको पीसना है। तो यहाँ पर देखिए सभी मटर को जो है हमने यहाँ पर पीस लिया है इस तरीके से, और पानी ज़रा सा भी यूज नहीं की हूँ फ्रेंड्स। तो चलिए अब इसको ले चलते हैं छत पे सुखाने के लिए। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने कॉटन के कपड़े पर इसको फैला दिया है सूखने के लिए। इसे हमें कम से कम दो दिन तक खूब अच्छे से धूप में सुखाना है कि इसमें ज़रा सा जो है नमी नहीं रहना चाहिए। और बीच बीच में आके हाथ से इस तरह से इसको चलाते रहेंगे कि ये जो है खूब अच्छे से जल्दी से सूख जाए। अगर आप चाहते हैं कि इसके ऊपर जो है हल्का सा पतला सा कपड़ा भी डाल सकते हैं कि इसके ऊपर जो है धूल मिट्टी ना पड़े।
तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, मटर जो है हमारी खूब अच्छे से सूख गई है और अब इसको जो है किसी एयर टाइट डिब्बे में हम इसको भर के रख देंगे जो है। तो इसको जब भी आपको यूज करना रहेगा फ्रेंड्स, तो आपको जितना ज़रूरत है उतना आप जो है इस तरह से लेके और पानी से खूब अच्छे से धो के इसको जो है आधे घंटे या पंद्रह बीस मिनट के लिए पानी में रख दीजिए, ये खूब अच्छे से फूल जाएगा। फिर उसके बाद जिस तरह से आप मटर की जो है रेसिपी बनाते हैं, निमोना या फिर सब्जी जो भी आप बनाना चाहें इसका, अगर सब्जी भी बनाना चाहते हैं तो इसमें आलू डाल के सब्जी की तरह भी यूज कर सकते हैं, और अगर निमोना बनाना चाहते हैं या दाल भी बनाना चाहते हैं इसका, तो उस तरीके से भी यूज कर सकते हैं। तो इसको खूब अच्छे से पानी से धो के आप इसको रख दीजिए, फूल जाए, फिर जिस तरीके से आप बनाते हैं इसको आप बनाइए। तो आज की मेरी वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स, प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा, और अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे फ्रेंड्स।